हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे how to add list of countries in select country field using JavaScript. आज javascript की मदद से हम ये सीखेंगे कि हम कैसे लिस्ट ऑफ कंट्री शो हो सकती है जिसमें हम कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि हमारे पास ये साइन अप पे एक फॉर्म है छोटा सा, उसमें ये कंट्री की फील्ड है। अब यहाँ पे हम अभी देखें कुछ भी नहीं है, कोई कंट्री शो नहीं हुई, लेकिन हम इसमें एक javascript की लाइब्रेरी ऐड करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो पूरी लिस्ट शो होगी, उसमें से आप कोई भी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए कोडिंग की तरफ अब चलते हैं। तो ये हमारे पास सिंपल सी हमने कंट्री के नाम से एक फ़ाइल बनाई है। ये एक छोटा सा फॉर्म है, इसमें ये डीव है, ये ईमेल है, पासवर्ड है और यहाँ पे ये मेन कंट्रीज़ वाला सेक्शन है। तो यहाँ पे हमने डीव लिया है एक, उसको इनपुट क्लास इनपुट कंट्रोल दी है, लेबल वही दिया है कंट्री। यहाँ पे सिलेक्ट आईडी हमने इसको दी है कंट सेल। तो आपने सेम टू सेम यही आईडी देनी है क्योंकि javascript की जो लाइब्रेरी है उसमें भी आईडी यही दी हुई है। तो आईडी आपने ये सेम रखनी है, इसमें कोई भी चेंज नहीं करना। बाकी कंट्री नेम, नेम हमने कंट्री रखा और साथ में एक रिक्वायर दिया है, ये जो एक एचटीएमएल की प्रॉपर्टी है कि सिलेक्ट करना ज़रूरी है यूज़र का ये फील्ड। ओके, इसके बाद जो है हमारे पास ऑप्शन में हमने वैल्यूज़, वैल्यूज़ में आपने कुछ नहीं देना और selected is equal to selected. आपने एचटीएमएल ये जो है ये सेम टू सेम आपने यही लिखनी है, तो आप यहाँ से भी देख के लिख सकते हैं। अब ये जो हमारे पास छोटा सा फॉर्म है, अब इसकी ये सिंपल सी मैंने सी एस एस लिखी है, जो आप खुद भी लिख सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, या आप ये देख के भी लिख सकते हैं। इसमें यही रजिस्टर साइन अप एच वन और यही छोटी सी जो है हमने सी एस एस मैंने खुद लिखी है फॉर्म को डिज़ाइन करने के लिए। तो अगर आपने यही लिखनी है तो ये भी लिख सकते हैं, वरना आप खुद से भी लिख सकते हैं। अब हमने सिंपली ये हमारा हो गया एच टी एम एल और सी एस एस। अब हम एक गूगल क्रोम पे जाते हैं, न्यू टैब में जाते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास एक लिंक है, ये लिंक है, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में इसे डाल दूँगा, तो आप वहाँ से जाके ये javascript की फ़ाइल लाइब्रेरी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया सिंपल। अब मैं गूगल क्रोम पे गया, यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा इसे और ये हमने इसको ओपन कर लिया है। अब ओपन किया है तो हमारे पास ये सिंपल एक जो है लाइब्रेरी ओपन हो गई। यहाँ आपने कोड पे क्लिक करना है, कोड पे क्लिक करेंगे तो ये लिखा हुआ है डाउनलोड जिप, इस पर आपने क्लिक करना है। तो एक जिप फाइल जो है ये यहाँ पे मैं डेस्कटॉप पे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये हमारी डाउनलोड हो चुकी है, ये यहाँ पे पड़ी हुई है। सिंपली अब मैं न्यू फोल्डर बनाता हूँ, न्यू फोल्डर, इसका नाम हम बी सी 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 रख देते हैं। अब ये जो पड़ी हुई है इसको इसके अंदर कर देते हैं। अब सिंपली यहाँ पे हम इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, एक्सट्रैक्ट हेयर। अब ये एक्सट्रैक्ट होकर एक फोल्डर आ गया, इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी किया है यहाँ से। अब हमारे पास ये जो यहाँ पे हमारे पास था फोल्डर, ये फोल्डर मेरे पास जहाँ पे पड़ा हुआ है इसमें जाके हमने पेस्ट करना है ताकि वो भी फोल्डर इसमें ओपन हो जाए। तो ये है फोल्डर प्रोजेक्ट 101 के नाम से एक फोल्डर मैंने ओपन किया हुआ है जिसमें मैंने कोडिंग कर रहा हूँ। तो ये मेरा पड़ा हुआ है सी ड्राइव में।
सिंपली मैंने सी ड्राइव में गया, यहाँ पे जेम, यहाँ एच टी डॉक्स, और ये मेरा यहाँ पे ये ये पड़ा हुआ है प्रोजेक्ट। तो जो मैंने कॉपी किया था वहाँ से फोल्डर वो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये यहाँ पे आ गया है। अब सिंपली हमने दोबारा से और दोबारा से हम इस वी एस कोड में आ जाते हैं। ये हमारे पास जो फोल्डर आ चुका है, आप इस पर क्लिक करें तो इसके अंदर दो ही फाइलें, एक एच टी एम एल की, एक javascript की। javascript वाली फाइल पे आप राइट क्लिक करें। जब राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कॉपी पाथ का ऑप्शन मिल जाएगा, आपने कॉपी कर लेना है पाथ और दोबारा अपनी वही कंट्री या डाटा एच टी एम एल वाले फॉर्म में चले जाना है। तो यहाँ पे ये जो पाथ है यहाँ पे आपने इसको लिंक कर देना है स्क्रिप्ट एस आर सी। तो ये जो हमने कॉपी किया था पाथ वो हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। अब सिंपली यहाँ से हमें पीछे जो ये फोल्डर वगैरह का नाम आया ये हमें ज़रूरत नहीं है, तो ये हम रिमूव कर देते हैं। ये वही सी फोल्डर ड्राइव वगैरह का नाम है, तो यहाँ पे डॉट और स्लैश एक हमने लगा दिए साथ, तो ये हमारा पाथ आ चुका है। अब अब हमने इसे सेव कर लेना है, सिंपली कंट्रोल एस की मदद से सेव कर लिया। अब हम दोबारा से अपने गूगल क्रोम पे जाते हैं, तो ये हमारा फॉर्म था, इसे रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो हमने इसे रिफ़्रेश कर लिया है। अब हम इसको चेक करते हैं कि यहाँ पे, तो ये देखें यहाँ पे आप कंट्रीज़ आ चुकी हैं, आप कोई भी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें हम कोई भी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हम यूनाइटेड किंगडम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.